बॉलिवूड कैफे आज एक्स्प्लेइन करना एक स्पैनिस मूवी इस मूवी में बाप और बेटे को एक ही लेडी से प्यार हो जाता है और इस प्यार के चक्कर में बेटा कुछ इस तरह से फसता है जैसे आगे कोगा पीछे खाई दोनों तरफ आफ़त आई साइमन नाम का लड़का अपनी गल्फेंड के साथ अपने पेरेंट से दूर रहता है साइमन और उसकी गल्फेंड फैबीन एक कार्टून आर्टिस्ट है और ये आर्टिस्ट नेचर की वज़े से अपनी फैमिली से दूर रहते हैं क्योंकि इनकी family मैं सब के सब डॉक्टर से आज Simon के father का 60th birthday है इसलिए Simon चाता है कि वो अपनी girlfriend को अपने parents से मिलाए इसलिए Simon अपनी girlfriend Fabian को लेके 6 महीने बाद में अपने parents से मिलने जा रहा है अपने dad के birthday पर वो अपने dad और mom से मिलता है और वो देखता है कि उसकी family के बहुत सारे member वहाँ पे आये हुए है लेकिन Simon की नजर एक lady पे जाती है जिसको वो पैचान नहीं पाता थोड़ी देर बाद में जब उस lady को वो अपने father के साथ involve देखता है तो वो पूचता है कि ये कौन है तो उसको पता चलता है कि ये lady उसके doctor father की secretary है दरसल Simon के dad एक psychiatrist है और ये lady उनकी नई secretary है Simon के dad की इन हरकतों के बारे में उनकी family को कोई problem नहीं था कि Simon के dad अपने patients के साथ affair रखते हैं और पुराने patients को ही अपनी secretary में बदल देते हैं और उनसे affairs चलाते हैं Simon की mom को इस बात से बहुत hurt होता था कि साधी सुदा होने के बावजूद भी उसका husband अपने patients और अपनी secretary से affair रखता है लेकिन वो कुछ नहीं कर सकती क्योंकि वो खुद Simon के dad डॉक्टर कार्ल के नीचे काम करती हैं इसलिए Simon की mom को मन मार के भी Simon के dad के साथ रहना पड़ता है वो अपनी साधी को बचाने की खोसिस करती हैं Simon की mom Simon को बताती हैं कि मेरी साधी तूटने के कगार पे हैं तुमारे dad ने एक नई secretary रखी है और इस secretary का नाम है sonia अब वो sonia के साथ holiday पे जा रहे हैं तो मेरी साधी तूटना definite है क्योंकि ये sonia तुमारे dad से साधी करके रहेगी तो Simon अपनी mom को कहता हैं कि इसमें मैं क्या कर सकता हूँ वो कहती हैं कि clinic में तुम मेरा काम करना तो मैं free हो जाऊंगी और तुमारे dad के साथ holiday पे मैं चली जाऊंगी ताकि मैं अपनी साधी को बचा सकूँ अब Simon को अपनी मा पे काफी तरस आता हैं और वो अपने dad के clinic में काम करने के लिए तयार हो जाता हैं ताकि उसके mom dad की साधी बच सके अब Simon के dad बिना मन से ही सही लेकिन अपनी wife को holiday पर ले जाने के लिए राजी हो जाते हैं और अपनी secretary शोनिया को Simon के साथ काम करने के लिए कुछ दिन अकेला छोड़ देते हैं इन दोनों के चले जाने के बाद में साइमन के dad डॉक्टर काल की secretary शोनिया साइमन को कहती हैं कि अगर तुम नहीं आये होते अगर तुमने अपनी मदर का काम अपने हाथ में नहीं लिया होता तो तुमारे dad के साथ मैं holiday पे जाती और हमारा relationship थोड़ा strong हो जाता तुम हमारे बीच में क्यों कूद पड़े हो इस बात पे साइमन कहता है कि तुम मेरे dad की हरकतों को नहीं जानती हो क्या उनके past relationship के बारे में तुमें पता नहीं है क्या उनकी बहुत सारी girl friends रह चुकी है और उनकी ये आदत है सोनिया कुछ देश सोचती है और साइमन को घर के अंदर आके कहती है कि तुमें हमारे relationship के बारे में कुछ नहीं पता है तुमारे father और मैं काफी गहरे relationship में है तुम अपने ideas अपने past में ही रखो साइमन को अब लगा कि सच में ही सोनिया उसके डैड से काफी close relationship में है और वो निरास होके वहाँ से चला जाता है और सोनिया कह रही है कि देखो तुमारी तो एक family है तुमारे तो बच्चे भी है मेरे पास कुछ नहीं है मेरा time waste मत करो साइमन को पता था कि उसके डैड holiday पे जाने के बावजूद भी सोनिया से बाते कर रहे हैं साइमन और सोनिया को यहाँ पर ये काम दिया गया था कि उसके डैड की जितनी भी video clips, cassettes जिसमें उसके interviews और lectures थे उन lectures को text form में convert करना था जो की काफी boring काम था lecture को सुनके उनके text लिखना साइमन के साथ साथ सोनिया को भी काफी boring लगता था सोनिया emotional होके साइमन को कहती हैं कि तुमारे डैड मुझे अपनी girlfriend मानते हैं वो openly मुझे प्यार का इजहार करते हैं और मुझे यहाँ पे अकेला चोड़के तुमारी mom के साथ holiday पर चले गए हैं और वो थोड़ा emotional हो जाती हैं और रोने लगती हैं क्योंकि वो life में settled नहीं थी उसको भी एक family चाहिए थी जो वो साइमन के डैड के साथ holiday पर जाकर उससे साधी करके बनाने वाली थी लेकिन साइमन के आ जाने की वज़े से अब उसका plan चौपट हो गया हैं साइमन को भी लगा कि उसके डैड कर तो गलत ही रहे हैं तो साइमन शोनिया को console करने की कोसिस करता है और उसको tissue paper देता हैं सोनिया साइमन के गले लगे जोड जोड से रोने लगती हैं और काफी emotional हो जाती हैं वो इतनी ज़्यादा emotional हो गई हैं कि अब वो साइमन को emotional outburst में किस करने लगी हैं लेकिन जल्दी इन दोनों को realize हो जाता है कि ये दोनों क्या कर रहे हैं और अब साइमन यहां से दूर हट जाता हैं और बाहर जाके ये सोचने लगता है कि वो ये क्या कर रहे हैं उसकी मॉम ने उसको यहाँ पर काम करने के लिए इसलिए रखा कि वो सोनिया को उसके डैट से दूर रख सके लेकिन अब वो खुद सोनिया के क्लोज हो रहा है वो अपनी फैमिली के कॉम्पलेक्स नेटवर्क में अब वस्ता ही जा रहा है क्योंकि उसकी गल्फेंड उसको कहती है कि हमारा कार्टून फेस्टिवल दो हफ़ते बाद में ही है तुम कौनसा काम लेके बैठ गए हो हम आर्टिस्ट हैं और हमें हमारा काम करना चाहिए अब साइमन अपनी गल्फेंड और अपने मा को किये हुए वादे के बीच में कुछ ऐसा फसा कि ना तो वो अपनी गल्फेंड को छोड़ सकता है और ना ही अपने मा के किये हुए वादे को तोड़ सकता है अगले दिन साइमन सोनिया को जाके सौरी बोलता है कि कल जो भी हुआ वो नहीं होना चाहिए लेकिन सोनिया बड़े आराम से अपना सिर हिलाके बोलती है कि ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है जैसे सोनिया के लिए ये एक नॉर्मल सी बात हो तो साइमन कहता है कि इसके बारे में मेरे डैड को मत बताना तो सॉनिया कहती है कि मैंने अल्लेडी बता दिया है कि मैं तुम्हारे पीछे किसी लड़के के साथ इंगेजड हूँ लेकिन ये नहीं बताया कि वो लड़का तुम हो क्योंकि सोनिया उसके डैड की ex-patient थी इसलिए वो सोनिया की file निकालता है और वो पढ़ता है कि सोनिया suicidal tendency की patient थी जिसका treatment उसके डैड ने किया था और वो सोनिया की पूरी file पढ़ लेता है अगले दिन ये बात सोनिया को पता चल जाती है कि उसकी patient वाली file जो की doctor और patient के बीच में confidential होती है वो साइमन ने पढ़ ली है अब सोनिया अपनी file ढून रही है वो नहीं चाहती थी कि उसकी suicidal tendency के बारे में कोई और जाने वो साइमन को कहती है कि तुम मेरी file मुझे दे दो साइमन उसको file निकाल के दे देता है सोनिया emotionally रोते हुए कहती है कि तुमें हमारी private information नहीं पढ़नी चाहिए थी तुमारे इस behavior की वज़े से मैं तुमारे उपर case कर सकती हूँ सोनिया साइमन को अपनी file देना नहीं चाहती लेकिन साइमन उस file को खीसता है तो सोनिया उसकी तरफ मुड़ जाती है और सोनिया फिर से एक बार साइमन को किस करने लग जाती है और इस बार साइमन भी अपने आपको नहीं रोक पाता और वो भी सोनिया के साथ involved हो जाता है दूसरे काम करने वाले लोग आए हैं और वो सुनिया को कुछ इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं साइमन अपने आपको अंदर के रूम के दरवाजे के पीछे छुपा लेता है इन लोगों के जाने के बाद में सुनिया और साइमन दोनों नीचे के रूम में चले साइमन को समझ नहीं आ रहा कि वो क्या करें वो जो कर रहा है वो सही है या गलत है उसकी मॉम ने उसके डैड को सोनिया से दूर रखने के लिए ये सब करने को कहा था लेकिन अब वो खुद सोनिया के एट्रेक्शन में ऐसा फसा है कि वो चाहा कर भी अब यहां से जा नहीं सक साइमन सोनिया के साथ थोड़ी देर बैट के बाहर के कमरे में बात करना चाता है लेकिन सोनिया को कुछ ज़्यादा ही जल्दबाजी थी वो अंदर वाले रूम में जाके साइमन को अपनी तरफ एट्रक्ट करती हैं और इन दोनों के भीच में एक पैशिनेट लव मोमेंट ब साइमन को कहती हैं कि कभी मेरे घर पर भी आओ साइमन उसको किस करते हुए कहता हैं कि मैं जरूर टाइम निकाल के मैं तुमारे घर पे आऊंगा फिर सोनिया वहां से चली जाती है अब साइमन अपने घर की तरफ जा रहा है तो वो देखता हैं कि उसकी girlfriend उसके किसी friend artist के तो वो कहती है कि मैं कॉमेडी फेस्टिवल की तैयारी कर रही हूं तुम तो अपने मॉम और डैड के काम में बिजी हो मुझे किसी का तो साथ चाहिए ना फिर भी साइमन की गर्ल फ्रेंड फैबीन साइमन को किस करती हैं और वो कहती हैं कि तुम जल्दी से वापस काम पे लोटाओ लेकिन साइमन को अब ऐसा लगने लगा कि उसकी गर्ल फ्रेंड फैबीन का अफैर उसके फ्रेंड के साथ चलने लगा हैं और उसके मन के अंदर सक् इन दोनों का पीछा करता हैं और वो देखता है कि उसकी गर्ल फ्रेंड उसके नए आर्टिस्ट फ्रेंड के साथ कार्टून फेस्टिवल की तैयारी में पुरी तरह से जुटी हुई हैं साइबन फैबीन को कहता है कि तुम तो बड़ी जल्दी बदल गई तुमने तो अपना फ्रेंड बहुत जल्दी बदल दिया तो वो कहती हैं कि दो हफ्ते के अंदर अंदर कार्टून फेस्टिवल स्टार्ट होने वाला हैं मुझे कोई तो चाहिए था जिसके साथ मैं इस फेस्टिवल की तैयारी कर सकूं क्योंकि मैं काफी महीनों से इस फेस्टिवल की तैयार कर रही हूं तुम तो अपने मॉम डेट के काम में बिजी हो गए हो मुझे किसी का तो साथ चाहिए ना साइमन अपनी गल्फेंड को छोड़ना नहीं चाहता अभी उसकी मॉम का फोन आता है और वो कहती है कि प्लीज थोड़े दिन तक और मैनेज कर लेना हम यहाँ पर दोनों अच्छे से हॉलिडे इंजॉई कर रहे हैं प्लीज मेरे लिए तुम काम मत छोड़ना अब साइमन पूरी तरह से कन्फ्यूज था कि वो करे तो क्या करे साइमन उसी रात अपनी गल्फेंड के साथ नाइट क्लब में जाता है जहाँ पर ये दोनों काफी इंजॉई करते है लेकिन साइमन के मन में उथल पुतल मची हुई थी और काफी देर सोचने के बाद में ये डिसाइड करता है कि वो अपनी गल्फेंड को सोनिया के साथ हुए रिलेशन के बारे में बता देगा और वो फाइनली अपनी गल्फेंड को कहता है कि वो सोनिया के साथ इंटिमेट हुआ था ये सुनके फैबीन को बहुत बड़ा धक्का लगा और फिर वो वहां से चली जाती हैं थोड़ी देर बाद में साइमन को सोनिया का मैसेज आता है कि आज सैटर्डे हैं अगर तुम फ्री हो तो तुम मेरे घर पे आ सकते हूँ साइमन अब सोनिया के घर पे चला जात हैं वो देखता हैं कि सोनिया अकेली फ्लैट में रह रही हैं वो सोनिया के पास जाता हैं और थोड़ी बाते करने के बाद में ये दोनों फिस्क करने लगते हैं और इंटिमेट होते हैं सोनिया साइमन को डिनर सर्व करती हैं डिनर टेबल पर ये दोनों एक दूसरे से काफ के डैड और उसकी गल्फेंड शोनिया की एक तस्वीर रखी हुई है उसको ये समझ में आ जाता है कि ये फ्लैट उसके डैड नहीं सोनिया को दिया है तब ही वो देखता है कि उसके डैड हॉलिडे इंजॉई करके वापस आ चुके हैं उसके डैड सोनिया के घर में साइमन को देखके थोड़े सौक हो जाते हैं तो वो साइमन को पूछते हैं कि तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो पर साइमन उल्टा अपने डैड से पूछता है कि आप यहाँ पे क्या कर रहे हैं तो उसका डैड उसको बताता है कि यह मेरा ही फ्लेट है और मैं यहाँ पे एक book लेने आया हूँ वो कहते हैं कि क्या तुम्हें पता हैं कि Sonia को एक baby चाहिए Sonia मेरे साथ इसलिए relation में है कि उसको एक baby चाहिए और वो कहता है कि मेरी तो already vasectomy हो चुकी है मेरी नस्बंदी हो चुकी है मैं Sonia को baby नहीं दे सकता मैं तो सिर्फ उसके साथ ऐसे ही relationship में हूँ तभी हम देखते हैं कि Sonia market से वापस आ चुकी है Simon के डैड Sonia से बात करना चाहते हैं लेकिन Sonia इस वज़े से दुखी थी कि उसके डैड उसको holiday पे लेके नहीं गए और वो उसके डैड के सामने ही Simon को किस करती हैं और पूसती हैं कि बेबी तुम्हें अच्छे से नींद आई क्या सिर्फ Simon के डैड को जलाना चाहती थी और इसके बाद में Simon के चहरे पे एक अजीब सी मुसकान आ जाती है Simon का डैड थोड़ा confuse हो जाता है और वो कहता है कि मेरे लिए तुम दोनों का रिलेशन कोई बड़ी बात नहीं है मैं तो दूसरी गल्फरेंड बना लूँगा लेकिन प्लीज तुम अपनी मॉम को समझा देना कि तुम सोनिया के साथ रिलेशन्शिप में हो ये कह के Simon का डैड वहां से चला जाता है Simon अपनी मॉम को समझाने की कोसिस करता है लेकिन उसकी मॉम ये मानने को तयार नहीं थी कि उसका बेटा भी उसकी सौतन के प्यार में पढ़ गया है अब दोनों मा बेटे मिलके यहां पे रोने लगते हैं लेकिन अब पस्ताए क्या हो जब चड़िया चुक गई खेथ पानी तो कुछ बचा नहीं हाथ में आ गई रेत दिनों के बाद मैं सोनिया एक बेबी को जनम देती हैं जो कि Simon का होता है क्योंकि Simon के डैड तो अल्ड़ी वेसेक्टोमी करवा चुके थे सोनिया को हमेशा से एक बेबी चाहिए था उसको फ्लैट तो Simon के डैड ने दे ही दिया था अब उसको एक बेबी भी मिल गया है और प्यार करने के लिए अब Simon तो है ही तो वो सोच रही है कि उसको एक complete family मिल चुकी है वो डॉक्टर काल के यहीं पे काम करती रहेगी वो अपना बेबी Simon के हाथ में देती है Simon उसको देखके थोड़ी देर के लिए खुस होता है लेकिन वो भी fully confused है कि उसकी life के साथ हुआ क्या उसकी life जो एक साल पहले अपनी girlfriend के साथ well settled थी वो अपनी family network में कुछ ऐसा फसा कि आगे कुवा पीछे खाई दोनों तरफ आफ़त आई और इसी के साथ ये movie end हो जाती है movie का explanation अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को like कीजेगा हमारे channel को subscribe कीजेगा and thank you for watching